हेलो स्टूडेंट्स, आप लोग अपने Sst के बुक में lesson-6 के बाद यूनिट टेस्ट निकालेंगे। यूनिट टेस्ट 1, इसमें ये क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है, आंसर लिखने वाला क्वेश्चन, इसको कॉपी में नोट करोगे। ये इसके बाद जितने दिए हुए हैं पूरे एक्सरसाइज को बुक में बनाओगे, ये तुम लोग खुद से बनाओगे। अब देखोगे कि तुम लोगों ने पिछले लेसनों में कितना पढ़ा है। ओके, अब lesson-6 निकालो। lesson-6 लेसन है माई कम्युनिटी। कम्युनिटी मीन्स होता है समाज या समुदाय जहां हम लोग रहते हैं। Community can be defined as a group of people living together. Community को हम ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं कि एक लोगों का ऐसा समूह जो साथ में रहता है। People living in a community help each other just like family members. एक समाज में जो लोग रहते हैं वो एक दूसरे की मदद ऐसे करते हैं जैसे कि वो फैमिली मेंबर हों या एक परिवार के सदस्य। There are a number of people who help us in our day to day life. यहाँ पर में कई सारे ऐसे लोग हैं या ऐसे लोग रहते हैं जो कि हमारे दिन प्रतिदिन के कामों में हमारी मदद करते हैं। Let us know them better. चलो हम उन्हें अच्छे से जान लें। सबसे first teacher. A teacher teach us to read and write and help us to become responsible. एक टीचर जो है वो हमें लिखने में, पढ़ने में हमारी मदद करता है और हमें एक जिम्मेदार आदमी बनाता है। We also learn music, sport, drawing and painting from our teacher. हम अपने टीचर से जो है म्यूजिक, स्पोर्ट्स, ड्राइंग, पेंटिंग आदि जो है वो भी सीखते हैं। फिर है शॉपकीपर। शॉपकीपर मीन्स होता है दुकानदार। We get all the things we need such as bread, butter, eggs, milk and other day to day things from the shopkeeper in our locality. हम जो हैं अपने डे टू डे थिंग्स यानी कि प्रतिदिन का जो हम लोगों का उपयोग करने वाला सामान है, वस्तु है, जिसमें कि ब्रेड आता है, बटर आता है, एग है या मिल्क है या और भी सामान हमारे आसपास में जो दुकान वाले हैं उनसे खरीदते हैं। फिर है doctor. We when we feel unwell, unwell means होता है अस्वस्थ और सिक, सिक मीन्स बीमार। We go to a doctor. जब हम अपने आप को अस्वस्थ या बीमार महसूस करते हैं तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं। The doctor give us medicine. Medicine means होता है दवाई। डॉक्टर जो है हमें मेडिसिन देता है। फिर है tailor. A tailor teach stitch our clothes. Stitch means होता है सिलना, तो टेलर जो है वो हमारे कपड़ों को सिलता है। फिर है स्वीपर। स्वीपर मीन्स होता है सफाई कर्मचारी या सफाई करने वाला A sweeper keeps the roads, parks and other place clean. एक स्वीपर जो है वो रोड को, पार्क को और दूसरे जगहों को साफ करता है। फिर है प्लम्बर। प्लम्बर मीन्स होता है नल साज, जो कि नल आदि को ठीक करता है। A plumber looks after drainage system, mends tap and seal leaks. एक प्लम्बर जो होता है वो ड्रेनेज सिस्टम को देखता है, नल आदि की मरम्मत करता है और जो सील जो है वो जो लीक होता रहता है उस सबको भी देखता है, उन सब की भी मरम्मत करता है। फिर है कारपेंटर। कारपेंटर मीन्स होता है बढ़ई। A carpenter makes different kinds of furniture from the wood. Wood means होता है लकड़ी। एक कारपेंटर जो होता है वो अलग अलग तरह के फर्नीचर बनाता है लकड़ियों से। फिर है इलेक्ट्रीशियन। इलेक्ट्रीशियन जो कि विद्युत का काम करते हैं, बिजली का, बिजली मिस्त्री। An electrician repairs our lights, fans, wires and other electronic goods. एक बिजली मिस्त्री जो होता है वो हमारे लाइट को, पंखों को, तारों को या दूसरे विद्युत सामानों को जो है वो रिपेयर करता है, उसकी मरम्मत करता है। फिर है fireman. We call a fireman in case of a fire. अगर कहीं पर में आग की समस्या होती है या आग वगैरह लग जाता है तो हम फायरमैन को बुलाते हैं। Fireman put out the fire and save lives. Fireman आग को बुझा करके जीवन को जो है बचाता है, सुरक्षित रखता है। फिर है police officer. A police officer maintain law and order in the community. एक पुलिस ऑफिसर जो है वो लॉ को मेंटेन में रख करके और उसको समाज समुदाय में अच्छे से नियमों का पालन करवाता है। लॉ मीन्स होता है नियम या कानून। फिर है police officer work in a police station. Police officer जो होते हैं वो पुलिस स्टेशन में काम करते हैं। फिर इम्पोर्टेंट बिल्डिंग्स, महत्वपूर्ण इमारतें। There are many important buildings in our community. हमारे समाज में जो है कई सारे महत्वपूर्ण इमारतें होती हैं। We go to a hospital, जैसे कि हॉस्पिटल हुआ। When we do not feel well, जब हम अपने आप को अच्छा महसूस नहीं करते हैं तो हम हॉस्पिटल जाते हैं। The doctors and nurse take care of sick people and cure them with medicine in the hospital. वहाँ डॉक्टर और नर्स जो होते हैं वो सिक पीपल यानी बीमार आदमी को देखभाल करते हैं और उन्हें स्वस्थ करते हैं, मेडिसिन वगैरह दे करके उनकी देखभाल करते हैं और फिर उन्हें दवाई आदि दे करके स्वस्थ करते हैं। There are educational institution like schools and colleges. यहाँ पर में कई सारे शैक्षणिक संस्थानें भी होती हैं, जैसे कि स्कूल या कॉलेज है, ये भी हमारे कम्युनिटी का इम्पोर्टेंट बिल्डिंग में ही आता है। Where we study in our community, जहाँ हम अपने समाज या समुदाय में पढ़ने के लिए जाते हैं। जो आसपास में स्कूल कॉलेज वगैरह रहता है वहाँ पर में पढ़ने में सुविधा होती है, आसानी होता है। Fire stations in our community.
Send out fireman and fire engine to put out a fire. Fire station जो होता है हमारे समाज में, वो वहाँ अपने फायर स्टेशन से फायरमैन को और फायर इंजन को भेजता है आग बुझाने के लिए। We go to the public police station if there is a theft in our house और एनी अदर ट्रबल। अगर हमारे घर में कोई प्रॉब्लम होती है, परेशानी होती है या चोरी वगैरह हो जाता है, थेफ्ट मीन्स होता है चोरी होना, चोरी हो जाता है तो हम लोग पुलिस स्टेशन जाते हैं, वहाँ पुलिस के पास। Next page. We should respect all these people who make our life easy. जो लोग हमारे लाइफ को इजी बनाते हैं उन्हें उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, हमें उनका आदर करना चाहिए। जैसे कि कारपेंटर है, पुलिस ऑफिसर है या पोस्टमैन है, टेलर है आदि जितने सारे हैं। लेसन कंप्लीट हो गया आप लोगों का। अब एक्सरसाइज देख लोगे। एक्सरसाइज में choose the correct answer and fill in the blanks. We go to a doctor when we are sick. In case of a fire we call a fireman. Policeman are responsible for maintaining law and order in our area. A sweeper, a sweeper keeps our community clean. And electrician fix lights and fans. फिर है आंसर वाला क्वेश्चन। आंसर दीज क्वेश्चंस, इनके आंसर लिखने हैं। What is a community? Community is a group of people living together. Question 2, write two ways in which a teacher help us. A teacher help us to read and write and become responsible. Who is a postman? What does he do? A person who work in a post office is called postman. A postman deliver letter and parcels in our homes. फिर है where does a policeman work? How does he help us? A policeman work in a police of station. He maintain law and order in our community. Where do we go when we fall sick? We go to a hospital या doctor when we are sick, when we fall sick. फिर है मैच करेक्टली, इनको मैच करना है। स्वीपर, स्वीपर, फिर डॉक्टर, डॉक्टर, इलेक्ट्रीशियन, मैच हो गया। फिर है state whether these statements are true और फॉल्स, इसमें ट्रू और फॉल्स लिखने हैं। A plumber makes wooden furniture for us, false हो गया। A postman deliver letter to homes, true. Hospital is an important building in our community, true. Community is a group of people living together, true. An electrician fix our lights and electrical appliance, true. Lesson आप लोगों का कंप्लीट हो गया है। क्वेश्चन आंसर को सभी बच्चे अपनी कॉपी में नोट करते जाओगे, क्योंकि अगर वर्क पीछे छूट जाएगा तो बाद में प्रॉब्लम होगी तुम्ही लोगों को। एक साथ सारे लेसनों का क्वेश्चन आंसर लिखना पड़ेगा, इसीलिए साथ के साथ क्वेश्चन आंसर कॉपी में नोट करते जाओगे।